Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे अपने Business Studies में। Business Studies में आपका चैप्टर है consumer protection act 2019, जबकि पहले की बुक्स में वो कंज्यूमर प्रोटेक्शन 1986 था। अब वो चेंज हो गया है, बुक्स में अपडेट हो चुका है, 2019 अपडेटेड वर्जन आपकी बुक में आ चुका है। So according to this chapter guys, हमारा जो three trial redressal machinery system है, ये बताऊंगी ये क्या होता है, वो थोड़ा सा चेंज हुआ है, तो उसके ऊपर वीडियो बनानी तो बनती थी। तो गाइस सबसे पहले ये three tier redressal कमीशन या मशीनरी सिस्टम होता क्या है, देखो बेसिकली क्या होता है, जब भी कोई कंज्यूमर किसी चीज़ से, कोई प्रोडक्ट से परेशान हो चुका है या उसके साथ कोई धोखा हुआ है या उसके साथ कोई भी आ, उसको गलत सामान पकड़ा दिया गया और उसको नुकसान पहुंच गया, तो वो कहाँ जाएगा, अपनी कंप्लेन को लेके वो कहाँ जाएगा। तो वही हमारा three tier redressal मशीनरी में बताया गया है, यानी कि तीन स्टेप्स होते हैं, तीन जगह होती है जहाँ पे वो जा सकता है। लेकिन ये नहीं कि आप स्टार्टिंग से ही थर्ड स्टेप पे चले जाओगे, नहीं। तो फर्स्ट स्टेप क्या होता है, that is district consumer dispute redressal commission, यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो हमारा कंज्यूमर का क्या है, डिस्प्यूट रिड्रेसल कमीशन, यानी कि डिस्प्यूट बोले तो क्या होता है गाइस, जो भी आपस में मतभेद हो रखा है उसको रिड्रेस करना, यानी कि उसको सॉल्व करने का कमीशन, ठीक है। तो इसको हम शॉर्ट फॉर्म में डिस्ट्रिक्ट कमीशन भी कहते हैं। यहाँ पर बेसिकली एक प्रेसिडेंट होता है जो सुनवाई करता है और दो मेंबर होते हैं, not less than two members और not more than, जितना सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी उतने बंदे हम रख सकते हैं, बट दो से कम नहीं होने चाहिए, यानी कि मिनिमम टू मेंबर्स होने चाहिए इसमें और एक प्रेसिडेंट होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा गाइस यहाँ पर कितने तक के मामले आ सकते हैं, यानी कि कितने रुपीस तक के मामले आ सकते हैं। तो अगर आपका एक रुपए का भी नुकसान हुआ है तो आप कोर्ट में जा सकते हो डिस्ट्रिक्ट कमीशन में, और कहाँ तक, एक करोड़ तक के नुकसान के लिए, एक करोड़ तक के मामलों के लिए हम इस डिस्ट्रिक्ट कमीशन को यूज करते हैं। और अगर आप डिस्ट्रिक्ट कमीशन से सेटिस्फाइड नहीं होते हो तो आप जब आपका ऑर्डर आता है डिस्ट्रिक्ट कमीशन का, तो उससे 45 डेज के अंदर अंदर आप दूसरे कमीशन के पास पहुंच सकते हो, यानी कि हायर अथॉरिटी। तो यहाँ पर जो हायर अथॉरिटी है वो है स्टेट कमीशन, जिसका बड़ा नाम क्या है, state consumer dispute redressal commission, यानी कि जो ये था उसी में बस स्टेट वर्ड ऐड कर दिया और इसे हम स्टेट कमीशन कहते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ के अपने आ, इन्होंने जो फैसला सुनाया आप सेटिस्फाइड नहीं हो, आपको लगता है कि इन्हों का फैसले से हमें सही जजमेंट नहीं मिल पाई है, हमें इंसाफ नहीं मिला, तो आप कहाँ जाओगे, दौड़े दौड़े स्टेट कमीशन के पास, ठीक है। आप जब स्टेट कमीशन के पास जाओगे तो आपके पास 45 दिन का समय होता है जब ये ऑर्डर देता है उसके विद इन अ 45 डेज आप अपील कर सकते हो स्टेट कमीशन में। अगर आपका मही मतलब 45 दिन से ज़्यादा हो जाते तो आप अपील की उम्मीद, मतलब जो वो होता है, एक चांस होता है, वो नहीं मिलता आपको, यानी कि 45 दिन के बाद आप अपील नहीं कर सकते, आपको 45 दिन के अंदर अंदर अपील करना होता है। अब गाइज ये कैसे कंस्टिट्यूट होता है, कैसे बनता है, तो इसमें एक प्रेसिडेंट और चार मिनिमम मेंबर्स होते हैं और ज़्यादा कितने हो सकते हैं जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करती है। इसमें एक करोड़ से लेके दस करोड़ तक के मामले आते हैं, यानी कि एक करोड़ से कितने तक के, दस करोड़। अगर किसी बंदे का नुकसान है दो करोड़ का तो वो यहाँ जाने की बजाय सीधा कहाँ जाएगा, स्टेट कमीशन में जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक से दस करोड़ तक के मामले आते हैं। ठीक है, अब अगर यहाँ के भी फैसले से हम सेटिस्फाई नहीं होते तो हम कहाँ जाएंगे, हम जाएंगे नेशनल कमीशन के पास, यानी कि अपना थर्ड जो हमारा स्टेप है उसके पास। लेकिन हमारे पास जो समय रहेगा वो सिर्फ तीस दिन के अंदर, यानी कि इसने जब अपना फैसला सुनाया, ऑर्डर दिया, उसके तीस दिन के अंदर हमें नेशनल कमीशन के पास जाना होता है। ठीक है, इसका नाम नेशनल कमीशन को फुल फॉर्म में क्या कहते हैं, the national consumer dispute redressal commission कहते हैं। यहाँ पे भी गाइस इसी की तरह सेम कॉन्स्टिट्यूशन है, यानी कि एक प्रेसिडेंट और मिनिमम चार मेंबर और ज़्यादा कितने हो सकते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। यहाँ पर लेकिन डायरेक्ट अगर जो मामले आते हैं वो कितने करोड़ तक के आते हैं गाइस, दस करोड़ से ज्यादा वाले, यानी कि हमें अगर पचास करोड़ का किसी को केस करना है तो हम नेशनल कमीशन में डायरेक्टली जाएंगे। तो यहाँ पर दस करोड़ से ज्यादा के मामलों को कंसिडर किया जाता है या फिर यहाँ से जो आए हैं उन्हें। इसके अलावा अगर आप इसमें भी सेटिस्फाई नहीं हो, यानी कि आपको नेशनल कमीशन का जो सेटिस्फेक्शन है वो नहीं मिल रहा, आपके मामले दस करोड़ से ज़्यादा के हैं, तो अब हम कहाँ जाएं? तो जब हमें कहीं से आ, कहते हैं ना इंसाफ नहीं मिलता तो हमें एक जगह नज़र आती है, दैट इज सुप्रीम कोर्ट. तो हम उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे और वहाँ पर अपनी चीज़ों की सुनवाई करेंगे। तो गाइस ये three tier redressal मशीनरी है, बट यहाँ हर कोई नहीं पहुँचता। मामलों का अमाउंट डायरेक्टली नेशनल कमीशन में दस करोड़ से ज़्यादा का होना चाहिए। ये नहीं कि आप एक रुपए का केस लेकर यहाँ चले जाओगे, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। आपका अमाउंट कितना है, आपने नेशनल कंज्यूमर डिस्प्यूट में कब केस कराया था, वो सब मैटर करता है। विद इन अ थर्टी डेज आपको आ, आगे अपील करना होता है। तो सुप्रीम कोर्ट में हमारा लास्ट स्टेप होता है। सुप्रीम कोर्ट, जैसा कि आप जानते हो, जो हमारे यहाँ का इंडिया का मेन कोर्ट माना जाता है, जहाँ पे इंसाफ होता है, तो हम वहाँ जा सकते हैं। लेकिन ये three tier redressal कमीशन में क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है गाइस, एक तो लिमिट याद ज़रूर रखनी है अमाउंट की, इनका कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि one one president two member and one four one four होता है। इसमें 45 दिन के अंदर, इसमें दोनों में 30-30 दिन के अंदर का आपको समय दिया जाता है। तो ये चीज़ें हमें three tier redressal कमीशन में याद रखनी है। इसके बेसिस पर केस स्टडी भी आती है गाइस, जो कि हम आने वाली वीडियोस में सॉल्व करेंगे। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है गाइस, आप मुझे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हो, आईडी है Tabitamassey, और या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.